नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबका specialliving vlog में। मैं आपका दोस्त पूजा, स्वागत करती हूँ आप सभी के मेरे चैनल पर। तो दोस्तों कैसे आप सब, उम्मीद करती हूँ सभी अच्छे होंगे और मैं ठीक हूँ। सोचा था आज थोड़ा सा बैंक जाऊंगी, थोड़ा ज़रूरी काम था, लेकिन मौसम बहुत ही ज़्यादा बेईमान हो गई है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हो रही है इतनी भयंकर बारिश। तो इस बारिश में जाके भी क्या करूँगी, इस वजह से देखिए इतना बारिश हो रही है और सोनू का कानों में प्रॉब्लम है, वो अभी तक पूरी तरह से ठीक नहीं हुआ और बरसात की वजह से डॉक्टर के पास भी नहीं जा पाई। यहाँ पे छोटू खड़ा है, वेट कर रहा है कि कब बरसात मतलब सही हो जाए और छोटू बैठे उस टंकी के ऊपर, क्योंकि बरसात में ना वो जो टंकी है पूरी तरह से गीला हो जाता है। देखिए अभी भी गीला हो रहा है और मक्खी वगैरह है जो बरसात की वजह से ये लोग यही है, अरे नहीं बाहर नहीं जाना, अंदर आ जाओ, बरसात थम जाने दो। तो हमारे यहाँ पे जो बरसात है ये रात से ही है, अभी भी नहीं हुआ और अभी सुबह के आठ बज रही है। और यहाँ पे मेरा सोनू है किचन में, वो भी इंतज़ार ही कर रहा है बालकनी का, लेकिन क्या करे। और इसका जो कान है, सोचा था आज डॉक्टर के पास दिखाने जाऊंगी, ये सही नहीं हुआ, मतलब बहुत ही ज़्यादा बेकार हो रहा है। बरसात के दिनों में कोई भी घाव वगैरह होता है सूखने में काफ़ी ज़्यादा समय लग जाता है, तो उसे ले जाऊंगी। देखो शाम को मौसम कैसी होती है। और मैंने ना गैस पट्टी वगैरह सब कुछ साफ़ कर लिया है यहाँ पे। आज चूल्हा वगैरह जल्दी साफ़ हो गया, आठ बजे सारे काम कंप्लीट हो चुकी है। और ये मेरी है ना सुबह बर्तन अभी अभी हुआ है, बस इनके नाश्ता पानी के बाद में। यहाँ पे मैंने एप्पल रखा है, यहाँ पे इसलिए रखा है, ये फ्रिज से निकली हुई है। बच्चे ना बार बार इसे चाटता है, छोटू इसे चाटता है, इसमें से जो पानी निकलता है ना भाप सा निकल के, इसलिए रखा है। और ये बोला है कि ये गंदा है, क्योंकि अगर यहाँ पे नहीं रखूँगी ना तो फिर वो इसका पानी भी पीता है जो कि ठंडा है, और इस मौसम में फिर नुकसान हो सकता है, इसलिए। और फ़िलहाल मैं सब्ज़ी बनाने की तैयारी कर रही हूँ, क्योंकि काम कंप्लीट हो चुकी है, तो उनके लिए थोड़ा सा सब्ज़ी बना दूँगी। तो आज मैं यहाँ पे है ना काजू दस बारह और दस बारह है ना बादाम भिगो रखा है, ये सॉफ्ट हो चुकी है। वैसे भिगाए हुए मुझे पंद्रह बीस मिनट हो चुके हैं, अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। और फ्रिज में से है ना मैंने यहाँ पे मटर निकाल लिया है। देखिए ये बर्फ़ वाला मटर ले रहा है, तो ये बीमार कैसे नहीं पड़े। और ये डीप फ्रीज से निकला हुआ है, ये साल भर के लिए जो स्टोर करते हैं ना वो वाली मटर है, तो इस वजह से है ना बर्फ़ जमा हुआ है। इसमें काफ़ी टाइम इसमें काफ़ी टाइम लग जाता है नॉर्मल होने में, लेकिन फिर भी हो जाएगा। और धूप नहीं है ना, इस वजह से थोड़ा ज़्यादा टाइम लग जाता है, नहीं तो इतना टाइम नहीं लगता। और ये है पनीर, तो देखिए यहाँ पे 200 ग्राम पनीर है। और ये है छाछ, छाछ से और छाछ, पनीर, मटर और काजू, ये तीनों मिलाकर सब्जी बनाऊंगी। तो बच्चों को ये सब्जी काफ़ी पसंद आती है। लेकिन हमारे यहाँ पे ना रात से लाइट गई हुई है, पता नहीं लाइट कब तक आएगी। और मेरी फ़ोन में बिल्कुल ही चार्ज नहीं है, समझ नहीं आता है कैसे क्या करूँ। और बरसात की वजह से देखिए अभी भी बरसात बहुत भयानक हो रही है, कैसे क्या करूँ।
तो दोस्तों मैंने यहाँ पे चढ़ा दिया खिचड़ी और मैंने मूंग मसूर का मतलब आज चढ़ा दिया है मिक्स दाल के साथ में चावल।
तो आज मैं डालने वाली हूँ खिचड़ी के अंदर फूल गोभी। तो बिना सीज़न की है ये। तो बिना सीज़न के अगर फूल गोभी लाते हैं ना तो इसमें कई बार कीड़े वगैरह होते हैं तो इसमें भी एक दो कीड़े मुझे नज़र आए तो इसलिए थोड़ा छाट के ले रही हूँ। लेकिन है ना, फिर भी मन में एक बहम सा रह जाता है, लेकिन अभी है ना गर्म पानी करने के लिए मेरे पास टाइम नहीं है। ऑलरेडी बहुत ज़्यादा लेट हो चुकी हूँ और ये जो डंठल है इसे मैं रख रही हूँ अपने सब्ज़ी के लिए, क्योंकि इसे फेंकूँगी तो फिर आ, मतलब गाय वगैरह खा लेंगे। इससे अच्छा मैं ही खा लूँ क्योंकि इस टाइम गाय से ज़्यादा परिस्थिति मेरी ख़राब है। ये कहने का मतलब एक जानवर से ज़्यादा परिस्थिति ख़राब है क्योंकि इसके पापा गए हुए बहुत दिन हो चुका है। वैसे तो ये पापा कहना रहने के लायक नहीं है क्योंकि एक बाप कभी अपने बच्चों को छोड़ कर नहीं जाता है लेकिन ये गए हुए बहुत दिन हो गए खर्चा पानी के बिना मेरे घर की स्थिति ऐसी हो रही है। लेकिन जीना तो पड़ेगा सब्ज़ी चाहे डंठल हो या फिर कुछ और हो खाना तो पड़ेगा ना। तो फाइनली इस वजह से मैंने डंठल को रख दिया और पहले भी आपने कई वीडियो में देखा होगा मैंने डंठल की रेसिपी बनाई हुई है। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है कढ़ाई और सोच रही हूँ थोड़ा सा मक्खन है, उसे पिघला कर रख दूँ छोटू और सोनू को। मक्खन बहुत ही ज़्यादा पसंद है और ये जो मक्खन है ना, ये मेरी अभी का नहीं लाया हुआ है और ना ही मैं अभी लेके आई हूँ। ये मक्खन उसके पापा थे, उसी टाइम उसके पापा लेके आए थे, उन्हीं का लाया हुआ है, ये डीप फ्रीज में स्टोर था। इतने दिन तक तो मैंने इसका इस्तेमाल नहीं किया था तो फाइनली आज कर रही हूँ क्योंकि सुबह आज है ना छोटू बोल रहा था, मुझे मक्खन के साथ में रोटी दो तो मेरे पास तो बाहर से लाने के लिए पैसा नहीं है तो फाइनली मैंने सोचा कि इसे पिघला कर फ्रिज में रख दूँगी तो सुबह सुबह बच्चों का काम आ जाएगा, उनके भी मतलब रोटी खाना स्टार्ट कर देंगे वो लोग। मेरे भी थोड़ा सा फ़ायदा हो जाएगा रोटी खाने में बच्चों की। तो देखिए फाइनली मैंने गैस को मतलब जलाकर फूल पर और कढ़ाई में ये रख दिया और ये पिघल जाएगा ना, तब फिर देखते हैं आगे।
तो दोस्तों, मैंने यहाँ पे जो खिचड़ी के लिए मतलब कुकर रख रखी थी, उसे बंद करके दूसरे चूल्हे में रख दिया, क्योंकि घी में अगर यानी मक्खन जो है ये पिघल रही है, इसमें अगर पानी के छींटे पड़ेंगे ना तो फफूंद सा आ जाता है, नहीं रहता ज़्यादा दिन तक। तो इस वजह से मैंने गैस को ऑफ़ कर दिया और चावल दाल मतलब रेडी करके और कुकर को पूरी तरह बंद करके साइड में रखी हूँ। एक बार ये पिघल जाएगा, उसके बाद में मैं है ना इसमें चढ़ा दूँगी ताकि छींटे ना लगे। और जब तक मेरा मक्खन पिघल रही है तब तक मैं यहाँ पे फूल गोभी के डंठलों को काट रही हूँ और बीच बीच में उसे चलाते भी जा रही हूँ ताकि नीचे से चिपके ना। लेकिन देखिए इसे पिघलते हुए कम से कम दस मिनट से ऊपर हो चुके हैं, अभी तक ये पूरी तरह से नहीं पिघला है, अभी भी एक मतलब दाना सा है, यानी बहुत बड़ा एक हिस्सा है। और मैं फूल गोभी के डंठल को ज़रा सा भी नहीं फेंकने वाली क्योंकि इस हफ्ते में सब्जी में बस थोड़ा सा सब्जी लेके आई हूँ, जिसमें से ज़रा सा भी अपने लिए सब्जी नहीं बना सकती क्योंकि आ, मैं आधी किलो फूल गोभी लाई थी और कद्दू लाई थी आधी किलो और भिंडी लाई हूँ पाव भर। अब बताइए इतनी सी सब्जी हफ्ते भर के लिए है और उसमें से अगर मैं अपने लिए कुछ बना लेती हूँ तो फिर हफ्ते भर बच्चे क्या खाएंगे, तो इस वजह से गोभी का डंठल का जो है मैं बना लूँगी, ये एक दिन चला जाएगा। और वैसे मैं पनीर की सब्जी भी बनाने वाली हूँ तो और मटर भी डालूँगी उसमें तो उससे भी चल जाएगा, फ्रिज में स्टोर करके रखूँगी तो वो दो दिन वैसे चल जाएगा। तो इसीलिए मतलब पनीर की सब्जी के साथ में ये गोभी के डंठल की सब्जी भी खा लूँगी तो सही रहेगा।
तो इतने से सब्ज़ी में बच्चों से क्या लूँ, क्या कैसे क्या करूँ, तो इसी तरह एडजस्ट कर रही हूँ। देखते हैं कब तक कैसे क्या होता है, भगवान क्या करते हैं। तो फाइनली देखिए घी जो है पिघल चुके हैं अच्छी तरह, यानी जो मक्खन है वो अच्छे से पिघल चुके हैं। और गैस को यहाँ पे है ना मैं अच्छी तरह फूल कर रखी हूँ ताकि जल्दी से पिघले और खिचड़ी में बना लूँ, नहीं तो बच्चे रोने लग जाएँगे। छोटू जो है वो रोने लग जाता, चुप नहीं होता तब तक जब तक कि उसका पेट भर नहीं जाता। और थैली में से है ना फ्रिज में मैंने एक छोटे मतलब प्याज निकला है और एक छोटा सा ये चकुंदर निकली है जो मैं काट रही हूँ, इसे भी डाल दूँगी गोभी के डंठल के साथ में। और दो छोटे छोटे आलू निकले हैं, अगर मतलब उनको नहीं डालूँगी तो वैसे ख़राब हो जाएगा, यानी कि आलू है ना फ्रिज साफ़ करने के बाद में निकला है, तो इस वजह से इसे भी डाल दूँगी तो सब्ज़ी थोड़ा ज़्यादा भी हो जाएगा और साथ ही ये फेंकी भी नहीं जाएगी। तो चकुंदर तो मैंने काट लिया है और देखिए अभी आलू को छील रही हूँ। तो फाइनली मेरा सब्जी जो है काट कर बिल्कुल रेडी हो चुकी है।
तो दोस्तों
इधर मेरा मक्खन भी पिघल चुके हैं अच्छी तरह और मक्खन को मैं डालने के लिए यहाँ पे ले रही हूँ एक छोटा सा डब्बा, यानी स्टील का ये जो डब्बा दिख रहा है ये। और इसमें मैंने पहले भी मक्खन रख रखी थी, लेकिन है ना इसको धोकर सुखा लिया है। अभी जो मक्खन पिघला कर रखा है उसे डालूँगी। और मेरा संडासी थोड़ा सा ख़राब है इसलिए दूर खड़े होकर इस तरह से डाल रही हूँ। बाई चांस अगर हाथों से अगर स्लिप हो जाए ना तो हाथ जल जाएँगे। ये गर्म उबलती हुई मक्खन है, तो मक्खन या फिर तेल जो भी हो ना गर्म होती है तो फिर डर तो लगता है। तो इसी कढ़ाई में यानी मक्खन वाले कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा तेल डाल दिया, लेकिन है ना तेल में कुछ निकल गया तो उसे फेंक दिया। और अलग से कढ़ाई नहीं लूँगी क्योंकि इससे है ना मेरा जो मक्खन है वो भी इस्तेमाल हो जाएगा सब्जी में।
और
इधर सब्जी को अच्छे से धो रही हूँ ताकि है ना सब्जी को हाथों हाथ बना लूँ, क्योंकि दोबारा फिर टाइम नहीं मिल पाता है और आलस से भी लग जाते हैं। तो कई बार ऐसा होता है कटे हुए सब्जी है ना चूहे सारे ले जाता है और बनाने के लिए कुछ नहीं रहता और फिर चूहे का झूठा बनाने के भी मन नहीं करता। तो इसलिए हाथों हाथ छौंक लूँगी ना तो ये सब्जी मतलब बन जाएगी। तो देखिए जब तक मैं सब्जी धो रही थी ना मेरे थोड़ा सा ध्यान हट गया था और आजकल तो दिमाग में हमेशा पता नहीं क्या क्या फितूर बढ़ा रहता है। और मेरी कढ़ाई जो है ना पूरी तरह से जल चुका था, तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा जीरा।
और
मेरे पास है ना पहले की मतलब रखी हुई थी ये प्याज टमाटर का पेस्ट और इसमें है ना अदरक लहसुन भी डला हुआ है, तो मैं सोच रही हूँ उसी का इस्तेमाल करूँ, अलग से क्यों पीसूँ। और आजकल तो टमाटर इतनी महँगी हो गई है शायद सोने के भाव के बराबर, तो ये पहले की रखी हुई है तो इसे डाल दिया और इसी से बना लूँगी। तो ये कढ़ाई है ना थोड़ा सा जल सा गया है, लेकिन क्या करे, और गैस में है ना तेज करके भूल गई थी, दिमाग से निकल गया था। तो देखिए ये है मसाला और अब इसमें डाल रही हूँ पाउडर मसाला। तो नमक डाल दिया स्वाद अनुसार, थोड़ा सा हल्दी डाल दी, थोड़ा सा लाल मिर्च, थोड़ा सा धनिया पाउडर, यानी जो मसाला है ना सारे डाल दिया है और बाकी गरम मसाला डाल दिए थोड़ा सा। तो इससे सब्जी का है ना जो टेस्ट होता है बहुत ही अच्छा आता है गरम मसाला डालने से, और खुशबू भी अच्छी आती है। और अब मैंने मिक्स कर दिया मसालों को और इसके बाद में सारे सब्जियों को धोकर डाल रही हूँ, यानी कि जो गोभी का डंठल है लोग तो फेंक देते हैं, खाते नहीं है बहुत से लोग, लेकिन मेरी जो कहते हैं ना किस्मत से भरकर कुछ नहीं मिलता। अब जो मिल रहा है वही खाते हैं, देखते हैं अगर आगे कुछ भगवान अच्छा लिख रखा होगा तो ज़रूर अच्छा मिलेगा। लेकिन लोग कहते हैं जो होता है अच्छे के लिए होता है, लेकिन देखते हैं क्या होता है अच्छे के लिए। मेरे नसीब में तो आज तक कुछ भी अच्छे के लिए हुआ नहीं। तो फाइनली मैंने सब्जी को चमचे की सहायता से अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब मैं इसे सात मिनट के लिए रख दूँगी धीमे गैस पर। डंठल है, पकने में टाइम लगता है, इस वजह से सात मिनट लगता है, नहीं तो चार या फिर पाँच मिनट में ज़रूर पक जाती है सब्जियाँ।
तो जी
जब तक सब्जी पकड़ी है तो कचरे को फेंक देती हूँ और इसमें है ना वो मक्खन की डब्बा उब्बा जो भी है वो है, और ये है कचरे के डब्बा यहाँ रख रखी हूँ। अगर नीचे रखती हूँ ना तो छोटू उठा लेता है, इसलिए नीचे मतलब रखती नहीं हूँ, ऊपर ही रखती हूँ, इससे छोटू का हाथ नहीं आता है। और देखिए हमारे यहाँ पे मतलब बरसात की वजह से कितना हरे हरे वो हो गई है। और चलिए अंदर चलते हैं, यहाँ पे बच्चे खेल रहे हैं और ये है पनीर की सब्जी जो कि बनकर बिल्कुल रेडी है। और मक्खन जो है हमारा बिल्कुल ठंड हो चुका है, इसके ऊपर पपड़ी सा आ गई है। तो इसे है ना बहुत जब अच्छी तरह से ठंड हो जाएगा तब इसे फ्रिज में रख दूंगी। और इन सब्जी में से अभी सोनू को रोटी डालने वाली हूँ ताकि वो थोड़ा सा खाते रहें। और ये प्लेट ऐसा इसलिए दिख रहा है, उसमें मैंने है ना मटर पीस कर रखी थी और सब्जी अभी तक पकी नहीं है, कच्चे दिख रही है, दिखने से पता लग रहा है। तो देखिए पाँच मिनट बाद में एक बार ढक्कन को हटा दिया और मिक्स कर रही हूँ। तो सब्जी तो पक चुकी है, लेकिन ये वापस से थोड़ा चिपकने की तरह हो रहा है और इसका कलर है ना बिल्कुल रेड सा हो गई है। चकुंदर अगर डालते हैं ना किसी भी सब्जी में, उसका कलर थोड़ा सा ऐसा ही होता है। तो थोड़ा सा मैंने पानी इसलिए डाला क्योंकि मैं चावल खाऊंगी, तो चावल में ग्रेवी का सबसे ज़्यादा आवश्यकता होती है, तो इस वजह से मैंने चावल में सब्जी में पानी डाल दिया और अच्छे से मिक्स कर दिया। अब इसे है ना डेढ़ मिनट तक फिर ढककर पकाऊंगी। तो डेढ़ मिनट तक पकाने के बाद में देखिए मेरा सब्जी बिल्कुल पककर रेडी हो चुकी है।
तो जी जब
तब तक इधर मेरा काम कंप्लीट हो चुका है किचन का सारे ही, और मैं है ना अभी बर्तनों को मतलब रख रही हूँ छीके में, क्योंकि आजकल बरसात आती है तो बरसात की वजह से बाहर अगर बर्तन रखूँगी तो सारा छींटे उटे लग कर गंदा हो जाएगा, वापस से मांजना पड़ेगा। तो इस तरह से है ना मैं पहले बर्तनों को जचा लेती हूँ ताकि बरसात का जो मतलब झंझट है वो ख़त्म हो जाए। तो देखिए अब मेरे छीके में बस गिने चुने बर्तन रह गई है। जब छीके को देखती हूँ ना तो बहुत दुख भी होता है, लेकिन क्या करें। और बार बार है ना ये चाय की जो छलनी है वो गिर रहा था, तो फाइनली मैंने इसे नीचे रख दिया है और मेरा बर्तन जो है सारा जचकर बिल्कुल रेडी है।
और
बर्तन के साथ ही मेरा जो है किचन का काम बिल्कुल कंप्लीट हो चुके है। फिर भी मैंने सब्जी को एक बार चला दिया ताकि जो गर्माश है वो निकल जाए, भाप और सब्जी ठंड हो जाए। मैं इसे जल्दी से फ्रिज में रख के और नहाने जाऊँ। और आज का थोड़ा सा प्रॉब्लम मेरा ज़्यादा ही है क्योंकि आज सुबह पानी नहीं आया था, इसलिए मैं पानी नहीं भर पाई। तो पानी भी है ना मुझे आज इस ड्रामे से आ, मतलब लेके और बाथरूम में स्टोर करना पड़ेगा, जब भी नहा पाएंगे, कपड़े धोना है, पोछा वगैरह जो भी है सारा काम इसी ड्रामे से करना पड़ेगा। और कल सुबह इसे फिर से भर कर रखना पड़ेगा। कूलर में भी पानी नहीं भरा क्योंकि पानी आया ही नहीं था, तो फिर भरेंगे कहाँ से। तो यहाँ पे तो मतलब पानी का इतने बरसात में भी प्रॉब्लम हो ही जाती है। तो फाइनली देखिए बाल्टी इस तरह से भर के और बाथरूम में लेके जा रही हूँ। और इसी के साथ जो है मैं आज की इस वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ और मिलती हूँ फिर नए किसी वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्ते, जय।